नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है सोरो और आपका बहुत बहुत स्वागता है हमारे चैनल इट्सकूल पर दोस्तों आप मेंसे बहुत सारे विवर जब किसी अननन डिवाइस पर लोगिन करने की कोशिच करते हैं तो जीमेल आपसे एक OTP की मांग करता है जहां फिर आपने two step of verification को और करता है जिसके कारण जीमेल आपसे OTP मागता है यह वीडियो इसी के उपर है कैसे आप इस OTP को बाइपास करके जीमेल को लोगिन कर सकते हैं किसी भी डिवाइस पर सबसे पहले जो भी वीवर हमारे चैनल पर पहली वारा हैं किरपयव चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बैल का आइकन जरूर दबा दें ताकि हमारे latest update आप तक जल्दी सी जल्दी पहुंच सकें तो चलिए बिना किसी देरी के बढ़ते हैं अपनी वीडियो की और जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने पहले से अपने Google अकाउंट को जहां पर लोगिन कर लिया है हमारे पास जहां पर पहला option तो यह है कि हम अपनी Android डवाइस पर जैस क्लिक करके अपने Google अकाउंट को उपन कर सकते हैं लेकिन यह तब ही possible है जब हमारे डवाइस पर इंटरनेट की सुविदा अप्लब्ध हो दूसरा option यह है कि हम text message के जरी यह verification को पूरा करें आपको इन दोनों में से किसी को भी select नहीं करना है आपको जहां से दूसरे number वाली option को choose करना है इस security code को जानने के लिए सबसे पहले आपको अपने Android phone में settings को open करना होगा इसके बाद आपको जहां पे Google का option दिखाई देगा वहाँ पे click कर दीजिए Google पे click करते ही आपके सामने कुछ ऐसा interface open हो जाएगा आपको जहां पे Google account का option दिखाई दे रहा होगा वहाँ पे click कर दीजिए Google account पे click करते ही आपके सामने एक ऐसा page open हो जाएगा जहां पे आपको home, personal info, data and personalization की option दिखाई दे रही होगी इसके साथ ही आपको security की option मिलेगी उसको select कर लीजिए security पे click करते ही आपके सामने चार option show हो जाएगी इन चारों में से आपको security code वाली option को choose करना है device का password verify होते ही आपके सामने security code सो open हो जाएगे आपको आपकी screen पे दो security code दिखाई देंगे आप इन में से कोई भी security code अपने gmail account में डाल सकते हैं login करने के लिए इसलिए एक बार मैं आपको अपने gmail account को in verification code के साथ open करके दिखा देता हूँ यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने अपना gmail account successfully open कर लिया in verification codes की help के साथ दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो like, share, comment करना ना भूलें और चैनल को subscribe जरूर कर दें